नमस्कार कक्षा 10वीं वाले छात्र, अपना गणित का त्रैमासिक परीक्षा का पेपर देख लीजिएगा। इस पेपर का समय 3 घंटे होने वाला है, पूर्णांक 75 अंक, और आपको इस पेपर का संपूर्ण उत्तर इसी वीडियो में मिलने वाला है। तो इस पेपर का हमारा पहला प्रश्न दिया जिसमें सही विकल्प चुनकर लिखना है, जो आपकी परीक्षा में 6 नंबर के आने वाले हैं। तो आपका पहला दिया है 12 और 15 का एच सी एफ होगा, तो कितना होगा ये आपको बताना है। तो पहले में करेक्ट आंसर आपको लिखना होगा ए वाला 3 होगा। दूसरा आपका दिया है जिसमें इस बहुपद का शून्यक आप सभी को निकालना है, तो दूसरे में आप सभी को करेक्ट आंसर लिखना होगा बी वाला माइनस दो माइनस पाँच। तीसरा आपका दिया है निम्नलिखित में से दो चरों में रैखिक समीकरण है, तो तीसरे में आप सभी को करेक्ट आंसर लिखना होगा डी वाला five x plus six y equal to seven. और चौथा प्रश्न देख लीजिएगा जिसमें समीकरण एक्स की पावर दो प्लस एक्स माइनस वन बराबर जीरो के मूलों की प्रकृति कैसी होगी, तो चौथे में लिखना होगा बी वाला वास्तविक और भिन्न होगी। पांचवा आपका दिया है जिसमें इस समांतर श्रेणी का तीसवा पद क्या होगा, तो तीसवा पद आपको निकालना है। तो पांचवें में करेक्ट आंसर आपको लिखना होगा सी वाला माइनस सतहत्तर होगा। और छठा आपका दिया जिसमें डी ए ज्ञात करके लिखना होगा, तो छठे में करेक्ट आंसर आपको लिखना होगा सी वाला 4.5 सेंटीमीटर। अब आप सभी दूसरा प्रश्न देख लीजिएगा जिसमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करके लिखना है, जो आपकी परीक्षा में 6 नंबर के आने वाले हैं। तो आपका पहला दिया है करनी दो कैसी संख्या है, तो इसमें आपको लिखना होगा अपरिमेय संख्या। दूसरा आपका दिया है जिसमें रेखीय बहुपद ए एक्स प्लस बी का शून्यक निकालना है, तो दूसरे में आपको लिखना होगा माइनस बी अपॉन ए। और तीसरा आपका दिया है जिसमें y का मान निकालना होगा, तो y का मान निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, x का मान इस समीकरण में रख देना है। तो तीसरे में करेक्ट आंसर आपको लिखना होगा प्लस का एक, एक आपको लिखना है।
चौथा आपका दिया है जिसमें विविध कर का सूत्र बताना होगा, तो चौथे में आपको लिखना होगा B square minus four A C, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और पांचवा आपका दिया है जिसमें नौ और सात का समांतर माध्य आपको ज्ञात करके लिखना होगा, तो पांचवे में आप सभी को करेक्ट आंसर लिखना होगा आठ। छठा आपका दिया है सभी कैसे त्रिभुज समरूप होते हैं, तो छठे में लिखना होगा समबाहु त्रिभुज समरूप होते हैं। अब यहाँ पर हमारा तीसरा प्रश्न दिया है जिसमें सत्य अथवा असत्य बता के लिखना है, जो आपकी परीक्षा में आने वाले छह नंबर के। तो आपका पहला दिया है प्रत्येक वास्तविक संख्या एक अपरिमेय संख्या होती है, तो बिल्कुल नहीं होती है, असत्य हो जाएगा। दूसरा आपका दिया है जब d का मान जीरो से अधिक हो तो वर्ग समीकरण के मूल वास्तविक होते हैं, तो बिल्कुल होते, सत्य हो जाएगा। और आपका तीसरा दिया है यदि एक त्रिभुज के दो कोण एक अन्य त्रिभुज के क्रमशः दो कोणों के बराबर हो तो त्रिभुज समरूप होते हैं, तो बिल्कुल होते, सत्य हो जाएगा। चौथा आपका दिया है दो संख्याओं का गुणनफल उनके एच सी एफ और एल सी एम के गुणनफल के बराबर होता है, तो बिल्कुल होता है, सत्य हो जाएगा। पांचवा आपका दिया है बीजी व्यंजक बहुपद है या नहीं है, ये आपको बताना होगा, तो पांचवा हो जाएगा आपका बिल्कुल सत्य, मतलब है, मतलब नहीं है। और छठा आपका दिया है वर्ग समीकरण आपको दिया है किस सूत्र की विधि गणितज्ञ पाइथागोरस द्वारा की गई है, तो बिल्कुल नहीं की गई है, असत्य हो जाएगा। अब यहाँ पर चौथा प्रश्न देख लीजिएगा जिसमें सही जोड़ का मिलान करके लिखना होगा, जो आपकी परीक्षा में आने वाले छह नंबर के। तो सही जोड़ का मिलान कर लीजिएगा, नौ और सत्ताईस का एल सी एम, इसमें आपको लिखना होगा बी वाला सत्ताईस। द्विघात बहुपद किस शून्यकों का योग ज्ञात करने का सूत्र आपको बताना है, तो दूसरे में आपको लिखना होगा सी वाला माइनस बी अपॉन ए। तीसरा आपका दिया है, तो तीसरे में आपको लगाना होगा एफ वाला y equal to minus three upon two. और चौथा आपका दिया है, तो चौथी में आपको लिखना होगा यहाँ पर डी वाला। और पांचवा आपका दिया है समांतर श्रेणी का एनवा पद ज्ञात करने का सूत्र बताना है, तो पांच में आपको लिखना होगा ई वाला। और छठा आपका दिया है सभी व्रत होते, तो इसमें आपको लिखना होगा समरूप होता है। तो इस प्रकार से सही जोड़ी का मिलान हो जाएगा। और पांचवा प्रश्न देख लीजिएगा जिसमें एक शब्द तो एक वाक्य में इन प्रश्नों के उत्तर देने होंगे जो आपकी परीक्षा में आने वाले छह नंबर के। तो आपका पहला दिया है द्विघात समीकरण का मानक रूप, लिखना है। तो लगा लीजिएगा, पहले में आपको लिखना होगा A x square plus B x plus C equal to zero, ठीक है। ये हमारा द्विघात समीकरण का मानक रूप हो जाएगा। दूसरा देख लीजिएगा जिसमें सर्वांतर आपको ज्ञात करना है, तो दूसरे में आपको लिखना होगा छः, इसका सर्वांतर कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। और तीसरा आपका दिया है क्या सभी वर्ग समरूप होते हैं, तो इसमें आपको लिखना होगा हाँ, हाँ सभी वर्ग समरूप होते हैं। चौथा आपका दिया है समीकरण जिसमें चर की अधिकतम घात दो हो तो वह कौन सा समीकरण कहलाता है, तो चौथे में आपको लिखना है वर्ग समीकरण, वर्ग समीकरण कहलाता है। और पांचवा आपका दिया है जिसमें एम का मान ज्ञात करके लिखना होगा, तो पांचवें में आपको लिखना होगा एम बराबर माइनस वन, ठीक है। और छठा आपका दिया जिसमें क्या करना है, संख्या पाँच हजार पाँच के अभाज्य गुणनखंड आपको ज्ञात करके लिखना होगा। तो छठे में आपको लिखना है पाँच into seven into eleven into one seven, ये आपको यहाँ पर सिक्स का आंसर लगा देना है। अब आप सभी छः से लेकर तेईस तक के प्रश्नों के प्रश्न देख लीजिएगा और सभी के आंसर आपको मिल जाएंगे इस वीडियो के लास्ट में। आपका छठा दिया जिसमें एच सी एफ आपको ज्ञात करके लिखना होगा और इसके अतवीय वाले प्रश्न में आप सभी को संख्या 140 को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त करके लिखना होगा। और सातवां आपका दिया इसमें दर्शाना है और अतवीय में आप सभी को सिद्ध करना है, ठीक है। और आठवें प्रश्न में आप सभी को शून्य ज्ञात करना होगा और इसके अतवीय वाले प्रश्न में आप सभी को एक द्विघात बहुपद ज्ञात करके लिखना है। नौवां प्रश्न देख लीजिएगा जिसमें शून्यकों का गुणनफल ज्ञात करके लिखना होगा और अतवीय में प्रश्न में आपको के का मान ज्ञात करना है। दसवां प्रश्न आपका दिया जिसमें दो संख्याओं का अंतर 26 है तो एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, तो उन्हें आपको ज्ञात करना है, मतलब आपको संख्या ज्ञात करके लिखना है। अथवा देख लीजिएगा दो संपूरक कोणों में बड़ा कोण छोटे कोण से 18 डिग्री अधिक है तो उन्हें आपको ज्ञात करके लिखना होगा। और ग्यारहवां आपका दिया जिसमें इस समीकरण युग्म को प्रतिस्थापन विधि से हल करके लिखना होगा। और अथवा आपका दिया जिसमें इस समीकरण युग्म को विलोपन विधि से हल करके लिखना है। बारहवां आपका दिया है जिसमें दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात करके लिखना है जिसमें वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ दिया है। और अथवा देख लीजिएगा इसमें क्या करना होगा, इस द्विघात समीकरण को मूल सूत्र विधि से ज्ञात करके लिखना होगा, हल करके लिखना है। और तेरहवां आपका दिया जिसमें द्विघात समीकरण के मूलों की प्रकृति ज्ञात करके लिखना है। और अतवे वाले प्रश्न में आप सभी को के का मान ज्ञात करना है। और चौदह प्रश्न में आप सभी को समांतर श्रेणी का दसवां पद ज्ञात करके लिखना होगा। और अतवे में आपको सभी को समांतर श्रेणी का कौन सा पद माइनस इक्यासी है तो आपको वह पद ज्ञात करना होगा। और पंद्रहवां देख लीजिएगा जिसमें समांतर श्रेणी का प्रथम पद आपको बाईस पदों का योग ज्ञात करना होगा, ठीक है। और अतवे में आप सभी को जीरो से लेकर पचास के बीच विषम संख्याओं का योग आपको ज्ञात करना है। सोलहवां देख लीजिएगा, थोड़ा जूम करेंगे तो सोलहवें में आप सभी को ई से ज्ञात करना होगा और इसके अतवे में आप सभी को ए से लेकर डी आपको ज्ञात करना है, ठीक है। और आप सभी देख लीजिएगा यहाँ पर सत्रहवां प्रश्न, तो सत्रहवें प्रश्न में आप सभी को मीनार की ऊंचाई ज्ञात करना है और अतवे में आप सभी को आधारभूत आनुपातिकता प्रमेय थेल्स प्रमेय आपको लिखना होगा। और अठारहवें प्रश्न में आप सभी को एल सी एम ज्ञात करना है और अतवे में आप सभी को एल सी एम ज्ञात करना है, ठीक है। और उन्नीसवां प्रश्न देख लीजिएगा जिसमें शून्यकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की जांच करके लिखना होगा। और अतवे में आप सभी को alpha plus beta and alpha into beta का मान ज्ञात करना है। और बीसवें में आप सभी को उनकी मासिक वेतन आय ज्ञात करना है। और अतवे में आप सभी को एक पेंसिल का मूल्य तथा एक कलम का मूल्य ज्ञात करना है। और इक्कीसवां देख लीजिएगा जिसमें गुणनखंड विधि से समीकरण को हल करना होगा और अथवा आपका दिया है। बाईसवां प्रश्न देख लीजिएगा, बाईसवें के बाद इस पेपर का हमारा लास्ट क्वेश्चन दिया है तेईसवां प्रश्न। अब मैं इस पेपर का फुल solution आप सभी को बता देता हूँ। अब आप सभी इस पेपर का फुल solution देख लीजिएगा, जैसे कि हमारा छठा प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है, तो इसका आंसर आपको दिया है। और हमने आप सभी को क्वेश्चन नंबर एक से लेकर पाँच तक के आंसर पहले बता दिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर छठे का आंसर देख लीजिएगा, छठे के बाद आप सभी को यहाँ पर सातवें प्रश्न का आंसर यहाँ से मिल जाएगा। सातवें के बाद आप सभी सॉरी छठे प्रश्न का अतवे का आंसर यहाँ से मिल जाएगा और आप सभी को सातवें प्रश्न का अतवे का आंसर यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। देख लीजिएगा, इसको लिखने के बाद इसके आगे भी आपको दिया गया है।
और आठवें प्रश्न का आंसर देख लीजिएगा, ये हमारा आठवें प्रश्न का आपको पहले का आंसर दिया और इसके अतवे का आंसर आपको यहाँ पर दिया और इसके आगे भी आपको दिया गया है, ठीक है, यहाँ पर पूरा देख लीजिएगा। और नौवें प्रश्न का आंसर देख लीजिएगा, ये हमारा नौवें प्रश्न का आंसर हो जाएगा। नौवें के बाद आगे हम चलेंगे तो आप सभी को नौवें प्रश्न का अतवे का आंसर हो जाएगा, यहाँ पर देख लीजिएगा। और दसवें का आंसर आपको यहाँ पर दिया है, ठीक है, देख लीजिएगा यहाँ पर दसवें का आंसर और दसवें का यहाँ पर आगे का भी आपको यहाँ पर दिया गया है, पूरा देख लीजिएगा। और आप सभी को यहाँ पर दसवें प्रश्न का अतवे का आंसर यहाँ से मिल जाएगा। आगे हम चलेंगे तो आप सभी को ग्यारहवें प्रश्न का आंसर यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। ग्यारहवें के बाद आगे हम चलने वाले तो आप सभी को तेरहवें प्रश्न का अतवे का आंसर यहाँ से मिल जाएगा। इसके साथ ही आप सभी देख लीजिएगा चौदहवें प्रश्न का आंसर। चौदहवें के बाद आप सभी को मिल जाएगा पंद्रहवें प्रश्न का आंसर। पंद्रहवें के बाद आप सभी देख लीजिएगा सोलहवें प्रश्न का आंसर। सोलहवें का आगे भी आपको यहाँ पर दिया हुआ है। और इसके साथ ही आप सभी देख लीजिएगा इक्कीसवें प्रश्न का आंसर। इक्कीसवें के बाद आगे हम चलने वाले तो आप सभी को यहाँ पर मिल जाएगा सेवन वाले क्वेश्चन का आंसर। सेवन के बाद आगे हम चलेंगे तो आप सभी को बारहवें प्रश्न का अतवे का आंसर यहाँ पर मिल जाएगा। और इसके साथ ही आप सभी को सत्रहवें प्रश्न का पहले का आंसर यहाँ पर दिया है, ठीक है, अपनी रफ कॉपी में सोल्व कर लीजिएगा। और इसके साथ ही आप सभी को सत्रहवें प्रश्न का अतवे का आंसर यहाँ से मिल जाएगा। और आगे हम चलेंगे तो आप सभी को यहाँ पर अट्ठारहवें प्रश्न का आंसर मिल जाएगा। अट्ठारहवें के बाद आप सभी देख लीजिएगा उन्नीसवें प्रश्न का आंसर। उन्नीसवें के बाद आगे हम चलने वाले हैं तो आप सभी को मिल जाएगा बीसवें प्रश्न का आंसर। बीसवें के बाद आप सभी देख लीजिएगा बाईसवें प्रश्न का अतवे का आंसर। और इसके साथ ही आप सभी को मिल जाएगा तेईसवें प्रश्न का आंसर। तो इस प्रकार से हमने इस पेपर का फुल सॉल्यूशन बता दिया है, ठीक है। मिलते अगले वीडियो में।